हर जगा यह ड्रिंक वाइरल हो रहा है ताके स्नैक पे टिक टॉक पे यूट क्यूब पे हर जगा वाइरल हो रहा है कि यह लोग यह ड्रिंक बनाते हैं इसी भी बनाके भी जाते हैं तो मैंने सुचा मैं भी ट्राइ कर दूँ कि क्या यह ऐसी होता है अगर मीटा होता है सच में बहुत मज़े का होता है या पर यह वैसे सब कुछ जो देखा रहे हैं सिर्फ दिखने में अच्छा है तो पहले इनकी वीडियो देखे कि यह लोग कैसे बना रहे हैं पिर मैं जाक मिलन लिया है इस तरीके से और आपके पास अगर हैंड ब्लेंडर है इस तरह का तो इसी से यह चीज बनती है कुछ लोग मिकसर यूज करते हैं मिकसर से नहीं बनती इस चीज से बनती है क्योंकि इसको अंदर से ग्रैंट करता है तो मैंने इसको गोल सा क्योंकि इसकी शेप आइस क्यूब्स के लिए अचाह इन लोग और बहुट से लोग इसमें आइस क्यूब्स पे एड करते हैं तो यहां बहुत बढ़ बता हुआ अगर प्र पिर गरम और पे आइस क्यूब्स एड कर दूँगी अब इसको चलाके दिकाते हैं फ्रेंक्स कुछ लोग कहेंगे कि आप बीज में की जूस बना रही है तो यहां पर एक बात बताओं कि अगर हर्बूजे के बीच है या तर्बूज की बीच है मुस्क मिलन या स्वीट मिलन की बीच है या वाटर मिलन की बीच है तो उस वो फाइबर रिच होते हैं, सब हर्बूजी से ज्यादा फाइबर उनकी बीच में होता है, तो वो फाइदा मन होते हैं, इस चीज से कबराना नहीं है, बलकि फाइदा उटाना है, बस इसको चबा चबा की काएं, या पिर उसको अच्छे से ग्रेंट करके पिये, तो पिने लगी, तो मुझे पता है क्या फील हुआ, मुस्क मिलन जो होता है, या स्वीट मिलन जो होता है, हरबूजे जो होता है, उनकी बीच जितनी भी इसको ग्रेंड करो, उसकी बीच का तोड़सा कुर्दुर अपन इसमें आ जाता है, तो जिएद वहतर तरीका है, अगर आप इस तरीके से जूस बनाते हैं, आहर में आइस क्यूब्स भी डालें, अगर आपका जूस टंडा नहीं है, तो वो बहुत अच्छा बनता है, बहुत मज़ेका बनता है, लेकिन एक बात इसमें होती है, कि अगर आप इसको एक बार जूस बनाने के बाद गलास में निकालक और पिर प्राल लगा के पिए, तो जीदा मज़ेका होता है, अब सेम खर्बूजा में, सेम खर्बूजा के डखन में मैंने बनाया वाटर मिलन का जूस, किस तरीके बनाया है, अफ़तारी के बाद कुछ खर्बूज के स्लाइसिस बचके, तो वो मैंने डाले, क्योंकि एक तो वैसे भी लोग मेक्स फरूट चार्ट बनाते हैं, तो जाया नहीं करना चाहिए, रिजक, तो मैंने वो भी डाले और तोड़ा सा वाटर मिलन बीच समेद डाल दिया, अब इसका जूस ट्राइ करते हैं, कि कैसे बनता है, जब मैंने ये बनाया, इसमें शुगर एड़ क और जब मैं ये पिया, तो ये भी बहुत अच्छा बना, बस हर बूजी का जूस है, वो बनाने के बाद चाहिए, क्योंकि उसके जो बूइच है, वो मुमे रह जाते हैं, बाकि दोनों ड्रिंक्स इस तरीके से बनाएंगे, तो बहुत अच्छे बनते हैं, और बच्छी भी शौक से पीते हैं, और मज़े के भी लगते हैं, स्पेशली अफ्तारी में तो बहुत अच्छे लगते हैं, आप भी एक बार जरूर ट्राइ कीजिए, आपको मज़ा आएगा, उमीद करते हूं, वीडियो आपको अच्छी लगए होगी, लाइक जरूर कीजिए, जज़ा च